अगर आप अपने लटकते हुए पेट से बहुत ज़्यादा परेशान हो या अपनी निकली हुई तोंद से या बढ़ते हुए वज़न से बहुत परेशान हो तो रात को सोने से पूर्व ये तीन उपाय अगर आपने कर लिए तो आप सुबह तक महसूस करोगे कि आपका वज़न भी कम होने लगा है और पेट भी अंदर जाने लगा है। जी हाँ दोस्तों।
Hello friends and welcome to my channel dream glam. So friends, आज मैं आपको बहुत ही आसान एक तरीका बताने वाली हूँ बैली फैट कम करने का या वेट लॉस करने का। जी हाँ, आप रात को, हम क्या करते हैं, रात को खाना खाने के बाद ही हम सो जाते हैं, जो कि बैली फैट या वज़न बढ़ाने की बहुत बड़ी एक वजह है। जी हाँ, आपको कभी भी रात को फ़ौरन से खाना खाने के बाद बिल्कुल नहीं सोना है। अगर आप सो गए तो आपका बैली फैट और आपका वज़न दोनों बहुत तेज़ी से बढ़ जाएगा और कभी कम नहीं होगा। काफ़ी लोग क्या करते हैं, खाना खाने के बाद टहलने चले जाते हैं या टहलते हैं। जी नहीं, इससे भी कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको क्या करना है, खाना खाने के बाद आज जो मैं उपाय आपको बता रही हूँ, अगर आपका बहुत ज़्यादा वज़न है, वेट बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा वेट बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा बैली फैट बहुत ज़्यादा हो गई है आपको, तो आज जो मैं उपाय आपको शेयर कर रही हूँ, आपको रात को सोने से पहले जस्ट ये वाला उपाय, ये वाला तरीका आपको अपनाना है। आप खुद देखोगे, खुद ब खुद बिना डाइट, बिना हार्ड एक्सरसाइज के आपका वज़न कम होगा, आपका बैली फैट भी कम होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो करना है, वज्रासन में बैठना है। खाना खाने के बाद ना ही आपको टहलना है, ना ही वॉकिंग करनी है, कुछ नहीं करना है। खाना खाइए, उसके बाद वज्रासन में बैठ जाइए। वज्रासन में बैठ, जो लोग घुटने मोड़कर नहीं बैठ सकते वो पैरों को फैला कर बैठिए। तो जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ आप देख लो, इसी तरह से आपको बैठना है। कितनी देर? कम से कम पाँच मिनट। कम से कम पाँच मिनट भी आप अगर बैठते हैं, आपका खाना जो है, जो भी खाया है बहुत तेज़ी से डाइजेस्ट होगा, आपका खाना अच्छे से हजम होगा, वो खाना आपकी बॉडी में फैट में नहीं कन्वर्ट होगा, वो एनर्जी में कन्वर्ट होने में आपको मदद होगी। खाने में जो के जो भी पोषक तत्व हैं वो आपकी बॉडी में जाएंगे और आपको एनर्जी देंगे, आपकी बॉडी में फैट नहीं जमा होगी। जो भी फैट जमा हुआ है उसे कम करने में भी मदद करेगा। आपको क्या करना है, वज्रासन में बैठने के बाद गहरी गहरी सांसें लेनी है और छोड़नी है। सांस को लेने के बाद थोड़ी देर अपने अंदर रखिए। ये जो ऑक्सीजन हम ले रहे हैं, ये ऑक्सीजन हमारी बॉडी में जो फूड है, जो खाना है, उसको जलाने में मदद करेगा, उसको पिघलाने में, जलाने में, उसको हजम करने में मदद करेगा। ऑक्सीजन का काम ही यही होता है, खाने को अच्छे से पचाना, हजम करवाना और उसे बॉडी में जो है एनर्जी में कन्वर्ट करना, ना कि फैट में। तो ऑक्सीजन इस तरह से लेना बहुत ज़रूरी है। आप बैठकर इस तरह से ऑक्सीजन लीजिए। इसके बाद भी हल्के फुल्के कुछ एक्सरसाइजेस हैं जिन्हें अगर आप करते हैं, आप देखेंगे बहुत जल्दी आपका खाना हजम होगा, आपको डकार आएगी। जैसे ही आपको डकार आएगी आपको खुद पता चलेगा कि हाँ खाना डाइजेस्ट हुआ है। तो आज के जो एक्सरसाइजेस मैं बता रही हूँ ये बहुत अच्छे एक्सरसाइजेस हैं। आपका खाना एकदम क्विकली, झट से आपका खाना हजम करवाएगा, डाइजेस्ट करवाएगा और आपकी बॉडी में फैट बनने ही नहीं देगा। तो चलिए एक्सरसाइजेस देखते हैं क्या क्या करने हैं हमें।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, खाना खाने के बाद आप इस तरह से वज्र आसन में बैठिए। वज्र आसन में बैठने से खाना सही से हजम होता है और पेट में चर्बी नहीं जमती या तोंद नहीं निकलती है। अगर घुटने मोड़ने में आपको परेशानी है, घुटनों में दर्द है, पैरों को फैला लीजिए इस तरह से, हाथों को पास में रखिए दोनों साइड में और इस तरह से पाँच सात मिनट बैठने के बाद धीरे से आप लेट जाएँ। धीरे से लेटने के बाद आप दोनों हाथों को फैला लें इस तरह से दोनों तरफ और धीरे से अपने पैरों को जिस तरफ मोड़े अपने सर को उसके दूसरी तरफ आपको मोड़ के रखना है। इस तरह से एक से दस तक गिनती करें, फिर दिशा बदल लें। जैसे दाएँ तरफ पैर हैं तो बाएँ तरफ सर को घुमाएँ, एक से दस तक गिनती करें, फिर अपनी दिशा बदल के दूसरी तरफ करें इस तरह से। इसे आप कम से कम दस से पंद्रह बार आप ऐसा करें। ऐसा करने से खाना अच्छे से हजम होगा, आपका बैली फैट कम होगी, वज़न कम होने में मदद होगी, आपका मेटाबॉलिक रेट अच्छा होगा। इसके बाद धी एकदम स्ट्रेट लेट जाएँ और लेटने के बाद धीरे धीरे पैर को पूरा ऊपर नहीं उठाना है, सिर्फ 45 डिग्री पर ही आपको उठा, उठाना है अपने पैरों को। थोड़ी इस तरह से पैरों को ऊपर और नीचे इस तरह से करें। तो इसे भी कम से कम 10 से 15 बार आपको इसी तरह से पैरों को ऊपर उठाएँ, फिर नीचे रखें। 10 से 15 बार करने के बाद फिर आप इस तरह से पैरों को मोड़ें और हल्का सा अपने पेट पर दबाव दें, बहुत ही हल्के हाथों से इस तरह से पकड़ें और ऐसा करें। फिर एक से दस तक गिनती करें, धीरे से पैरों को उतार दें। इसे भी कम से कम 10 से 15 बार आपको करना है इसी तरह से। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपके खाने को अच्छे से हज़म करेगी, आपको कब्ज़ की परेशानी से सुबह आपका पेट साफ होगा, कब्ज़ की परेशानी नहीं होगी और साथ ही साथ आपकी जो चर्बी है, जमी हुई चर्बी निकल जाएगी सुबह आपके पेट साफ होने के साथ ही साथ। फिर इस तरह से बैठे, जितना हो सके पैरों को करीब ले आए एकदम, और जो बटरफ्लाई एक्सरसाइज है जिसको कि हम बोलते हैं ये, तो इसे आपको इस तरह से आपको करना है। दोनों पैरों को इस तरह से आप मोड़ लें, हाथों से इस तरह से पकड़ें और इस तरह से इसे भी कम से कम 15 से 20 बार इसको रिपीट करें। जितना ज़्यादा आप कर सकोगे उतना ज़्यादा और उतनी जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। रात को अगर आपको टीवी देखने की आदत है, खाना खाने के बाद आप सोफे पर या बेड पर लेटे लेटे आप टीवी देखते हो, तो आप उसी वक्त बैठे बैठे ही इन एक्सरसाइजेस को करते रहो। इससे आपका खाना हजम होगा और आपका मेटाबॉलिक रेट अच्छा हो जाएगा, जिससे क्या होगा, आप जितना भी खाओगे कभी भी आपकी बॉडी में फैट नहीं जमने पाएगी और जमी हुई चर्बी भी निकल जाएगी। इसके बाद पैरों को इस तरह से फैलाएँ और हाथों से उंगलियों को टच करें, लेकिन अपनी रीढ़ की हड्डी बिल्कुल आपको सीधी रखनी है, रीढ़ की हड्डी को बिल्कुल मोड़ना नहीं है। इसे भी 10 से 15 बार रिपीट करें और इसके बाद थोड़ा पानी पिए और सो जाएँ।
देखा आपने कितने आसान है ना? बस खाना खाने से, खाना खाने के बाद आपको पाँच सात मिनट पहले वज्रासन में बैठना है। उसके बाद धीरे धीरे से आप लेट जाइए, दस मिनट बाद आप लेटिए और इस तरह से हल्के वाले एक्सरसाइज जो है इन्हें आपको करना है। रात को ये वाली चीज़ें ट्राई करके देखिए, आपका बिल्कुल से वेट भी कम होगा और आपका बैली फैट भी गायब हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, इसे ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, अगर आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। आगे भी आप लोगों के साथ इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस मैं शेयर करती रहूँगी। फिर मिलूंगी आप लोगों के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।